15 अगस्त 1947 को जब देश आजादी का जस्त मना रहा था तब भात्मा गांदी कहां थे यह प्रस्त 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 नहीं उठाया जाता है कि इसके अंदर कोई ऐसा एंगल नहीं है जिससे की राजनितिक रूप से लाब उठाये जाए सके वास्तिविक तहीं है कि यह एक ऐसा एंगल है जो सेक्विलर भारत को दिखाता है पंद्रा अगस्त उन्निस्ट संतालीस को पंडित जवारलाल में रूप जंडा रोहन कर रहे थे ब्रिटीस जंडा उतारा जा रहा था और बारत का जंडा तिरंगा चड़ाया जा रहा था और देश में जस्तन का महोल था और मात्मा गांधी उस समय कलकत्ता में थे वे नुवा खली जाने के लिए जहां हिंदूओं का कतल आम हो रहा था नुवा खली वर्तमान में बांगलादेश में उसी रोकने के लिए वे जा रहे थे तब कोलकत्ता में उन्हें रोका गया जिस व्यक्ति ने जिन्ना के कहने पर डारेक्ट एक्षन प्लांद किया था सुहरा वर्ति उस से गांधीजी ने बात करी और दोनों कलकत्ता के बेलिया घाट चेत्र में हेदर भवन के अंदर ठहरे तीन कमरों के इस भवन में सफाई की गई और गांधीजी वहां रहे वहां उन्होंने उपवास किया शांती के लिए प्राथनाई की पंदरा अगस्त की सुबह वे दो बजे उठ गए चर्खा चलाते रहे उस दिन उन्होंने उपवास रखा सुबह में कोश्मपाली का रविंद्र नाट्टे गोर का गीद काते हुए अग्रेज दोस्त को पत्र लिखा जिसके अनदर मुझे इंसा हो रहे तब मुझे जस्त मनान pozy आजादी का जस्न मनाना पसंद नहीं है और उन्होंने यह जस्न नहीं बनाया तो हमारे राष्टपता महात्मा गांधी ने जिन्होंने पूरा जीवन देश की आजादी को समर्पित किया जिसकी बताए मार्ग अहिंसा पर लोग चले और देश को आजाद करवाया वे मानाफता की रक्षा के लिए लोगों के जीवन की रक्षा के लिए जस्न में सामिल नहीं हो यह देश की आजादी की जस्न में सामिल नहीं हुए है और कलकत्ता की सड़कों पर गुमते हुए शांती का प्रयास किया उसकी बाद वे नौहा खली गए नौहा खली में क्या कुछ किया उन्होंने इसके बारे में अगले वीडियो में आपको बताऊंगा